तो दोस्तों फाइनली हम अभी अरेज मंदिर के पास पहुच चुके हैं अभी मैं चलता हूं मंदिर ये मेरी बीबी है ये हमारी बीबी भी हम दोनों सांथ में घुमने के लिए आए हैं अभी लेके चलता हूं मंदिर के तरफ मंदिर में पुजा अर्चना होगी जो करना है और फिर बाद में आपको दिखाता हूँ, मंदिर का द्रिस भी दिखाऊंगा, अगर मंदिर में रिकोर्डिंग पनाने के लिए अगर अथराइट कर दिया होगा, तो मंदिर में दिखाऊंगा, चलिए फिर चलते हैं मंदिर में फिर आपको दिखाते हैं, यह है मंदिर का गे यह मंदिर का गेट है यह मंदिर में कुछ-कुछ खूल गया है अभी मैं आपको फ्रांट के में दिखाता हूं यह मंदिर का अंदर का मतलब इंट्री गेट का द्रिस है अभी थोड़ा हम पुजा आर्चना करेंगे फिर दिखाएंगे अब लगभक सब पहले की तरह नर्मल ह हो चुका है कि मेला वेला लगा हुआ है कि अ कि अ हुआ है कि अ हमारे पंडी जी जल चड़ा का आते है ना उसके बाद पूजा करांगे जड़ी थे कि अ हम अंदर आ चुके हैं कि अ कि अ ग्रेजे गाएगा चला जा चला जाते हैं कि परोना के लिए के उतना भीड नहीं है फिर भी बहुत भीड होता है अभी परोना काल में तो भीडी मना जाएगा यह चल चड़ा के आता है अंदर से भीड बाद करते हैं यह हमारे बाबा बाबा का मंदिर है यह जो नीचे से दिखाते हैं जो फर्स है नीचे से दिखाते हैं फर्स है फर्स के नीचे कितना दस में दस फिट जैसे नीचे होगा बाहर जाना इदर से अरु जो जो का हम जां एगと思います का दो फिर से दुबर आ जाना हों से मन्दिर डिखाने एक तलाब तो दिखाने के लिए हम अंदर फिर से आ रहे हैं। देखिए मंदिर में कितना सुन्दर यह है मंदिर में आईए आप यहां के बारे में जानिये पुराना पुराना कहानी जो है यहां के पंडितों से पुछिए का तक बताएंगे हम नहीं पता पाएंगे क्योंकि हमारे पास अब समय थोड़ा कम है हम फिर जाना है हम पो एक आर्जाम हो रहा है हमारे बार बहुत ही रह मेस है मेरा शाला को पंच मित शुक्त साथ लेकिन इसका पानी सुखता नहीं है, इसी तलाब के बारे में बताएं।